हेलो एवरिबड़ी मेरा नाम है निलेश मकवाना और आज में आप सब से मेरे नो फैप चैलेंज का एक्स्परियंस और नो फैप को फोलो करने से मुझे क्या क्या बेनेफिट्स होए है उसके बारे में इंपरमेशन सेर करना चाहता हूँ मैंने 10 जानिवारी 2020 को नो फैप को फोलो करना स्टार्ट किया था तब से नो फैप, नो पॉन, नो मास्टरबेशन मैं मेरी नो फैप जन्नी की स्टार्टिंग में बहुत ही इंस्पाइड, मोटिवेटेड और एक्सारेड था बट 20 दिन के बाद मैं अपनी इंस्टाग्राम पर एक्स्प्लोर पेज पर एक्स्प्लोर कर रहा था, तब मोडेल्स के फोटो देख के मुझे स्ट्रॉंग अर्जिस आ गए और मैंने रिलाप्स कर दिया, अगर मैं आपको सजेशन दू तो अगर आप नो फैप को लंबे टाइम तक फोलो करना चाहते हो तो इंस्टाग् एक सौप्ट पॉन की तरह है, बट मैंने सिर्फ 20 दिन ही नो फैप को फोलो करके अपनी लाइफ में काफी सारे बेनिफिट्स एक्स्प्रियेंस किये हैं, जो लोग नो फैप को काफी लंबे टाइम से फोलो कर रहे हैं, और सिमेन रिटेंशन को काफी लंबे टाइम से प्र बनते हैं, और हमारी ओवरोल हेल्थ बढ़ती हैं, हमारी बोडी में टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ता है, जिससे हमारा वोईस डीप बनता है, हमारे हैर की स्रेंथ बढ़ती है, ठिकनेस बढ़ती है, हमारे स्कीन की हेल्थ बढ़ती है, और हमारी स्कीन ग्लोइंग द स्टार्टिंग में जब रिलैप्स कर देते हूं तब आपको रियलाइज होता है कि आपको यह सब बेनिफिट सब सच में होते हैं क्योंकि जब आप रिलैप्स कर देते हूं तब सदनली आपके मोटिवेशन के लेवल में आपकी एनरजी के लेवल में आपकी अट्रेक्टिव चैलेंज का experience और one by one benefits जो मैंने अपने life में experience किये हैं उसके बारे में बात करते हैं सबसे पहला benefit high level of motivation नो फैप चैलेंज को start करने के सिर्फ 3-4 दिन के बाद ही मुझमें अंदर से ही motivation आता था आपको बिना motivational videos देखे और आपको अगर कोई काम करने के लिए नहीं भी कहता है तो भी आपको अंदर से ज्यादा काम करने की इच्छा होती है दूसरा benefit मेरी energy के level में increase हुआ है means में जितना भी काम कर लू मुझे boring फिल नहीं होता है, sadness फिल नहीं होता है में एक काम को खतम करने के बाद तुरंत दूसरा काम वेसे ही पूरे दिन अपने कामों को पूरी energy के साथ खतम करने लगता हूँ next benefit है nofap को follow करने के बाद मेरे mind की clarity और creativity बढ़ी है nofap को follow करने के थोड़े ही दिने को बाद मुझे महसूस होने लगा कि मेरे goals को पाने के लिए आज मुझे क्या steps लेने है हर रोज मुझे समझ में आ जाता है कि आज मुझे ये काम करना होगा तबी मैं इस काम को करने की वज़र से अपनी goals की तरफ एक step नज़िदिक जाऊंगा mind clear रहता है मैंने experience किया है कि मैं अब present moment को पहले से ज्यादा अब enjoy कर रहा हूँ पहले मुझे past के बुरे experience के कारण कुछ time sadness महसूस होता था बट अब मैं past के बुरे experience को अपने present moment में याद करकर sadness फिल नहीं करता अब मैं present moment को ज्यादा happiness के साथ enjoy कर पाता हूँ और अपने future को best बनाने के लिए काम भी करता हूँ next benefit है मेरे courage के level में increase हुआ है यानी मेरी हिम्मत बढ़ी है पहले में किसी बड़े officer से बात करने से पहले डरता था anxiety फिल होती थी और पहले मुझे कोई अंजान व्यक्ति से बात करने से पहले भी anxiety फिल होती थी nofap को follow करने के एक week के बाद ही मुझे realize हुआ कि मेरी social anxiety के level में काफी कमी हुई है साथ ही साथ में मेरा confidence level भी काफी increase हुआ है अब मैं किसी के भी साथ आराम से बात कर लेता हूँ चाहे वो कोई beautiful लड़की हो और चाहे वो कोई अंजान व्यक्ति हो stranger हो मैंने ये भी experience किया है कि अगर मेरे सामने कुछ गलत हो रहा है तो उसको रोकने के लिए मैं immediately action लेता हूँ अब मुझे गलत चीजों के सामने action लेने से डर नहीं लगता है और अब मुझे गलत चीजे मेरे सामने होती है तो मुझे irritation होता है next benefit जो मैंने nofap के दोरान experience किये है वो है अब मुझे ज्यादा strong eye contact दिखने को मिलते है interest की एक major sign होती है strong eye contact सो करता है कि सामने वाला व्यक्ति आप में interested है और आप से attracted है मैंने सिर्फ 20 दिन तक porn और masturbation को छोड़के इतने सारे benefits को experience करने के बाद मैं इस quality को इस habit को continue करना चाता हूँ मैं आगे एक long streak करना चाता हूँ मैं आगे भी मेरे experience को आपके साथ share करता रहूँगा अगर आप भी अपने आपको एक real alpha man बनाना चाते हो अगर आप भी अपने आपको successful person बनाना चाते हो अगर आप भी अपने आपको happy person बनाना चाते हो जिन्हें लोग पसंद करते हैं, जिन्हें लोग प्यार करते हैं तो आपको मैं सजेस्ट करता हूँ कि आपको भी NoFap के 30 Day Challenge को ट्राय करना चाहिए और ये सब Amazing Benefits अपनी लाइफ में खुद Experience करके देखो और खुद अपनी लाइफ को Change होते हुए देखो स्टीव जॉब्स ने इसके पावर को जाना, महत्मा गांधी ने इसके पावर को जाना, स्वामी विवेका नंदा ने इसके पावर को जाना, दुनिया के सभी ग्रेट लीडर्स ने इसके पावर को जाना, दुनिया के सभी ग्रेट बिजनेसमेंस ने इसके पावर को जाना, त उसका अपनी सक्षेस के लिए यूज कीजिए। स्वामी विवेका नंदा कहते थे। A man controlling the seminal fluid for 12 years develops a special power. He grows a new inner nerve called the nerve of memory. Through that nerve, he remembers all, he understands all. मैं जब स्कूल में था, तब मैंने कहीं पढ़ा था कि स्वामी विवेका नंदा जब भी कोई book का page पढ़ते थे तो उस page को फाढ़ के फैक देते थे क्योंकि उनको दूसरे बार उस page को पढ़ने की जरूरत नहीं पढ़ते थी वो सिर्फ एक ही बार में उस page को पढ़के याद रख पाते थे और ये खोबी उन्होंने काफी लंबे टाइम तक सिमेन रिटेंशन की प्रैक्टिस करके हासिल की थी अगर ये वीडियो आपको पसंद आये तो प्लीज यूटूब अल्गोरिदम के लिए लाइक का बटन दबा दो और ऐसे ही more personal development, entrepreneurship, self-help topics के पर वीडियोज देखने के लिए सब्स्क्राइब करो मैं निले समकवाना मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ तब तक के लिए See you, bye bye, peace झाल